तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तू किसका सहारा ब्राह्मन वर्यक देव शर्माजी पांडे एटले के धर्मदेव अने भक्ती देवेनु संतान के घंशां एटले शुरी जी माराज आ घंशां जी मात्र 11 वर्ष नी उम्मरे तीर्थ यात्राय निकलया ने ओग्णिसमा वर्षे रामानन्द स्वामी पांसे दिक्षित थाया ने त्यार थी तेव सहजानन स्वामी और नारायन मुनी नाम थी ओडखाया आम घंशां जी माराज एटले स्री जी माराज एटले सहजानन स्वामी एटले ज नारायन मुनी एटले स्रिक्षा पत्री ना सर्जन हार बगवान स्वामी नारायन वसंत पंच मी संवत अडारसो ब्यासी ना शुभदी ने तमाम वेदो, शास्त्रो, पूराणो औने उपनिशो दोना दोहन रुपे शिक्षा पत्री ना लेखन नो आरंब वड़तालना हरी मंडप मा थायो भाषा गिर्वान संस्कृत अने अनुष्टु पच्छंद मा सिक्षा पत्री ना कुल बस्वने बार श्लोकोनू सर्जन थायो आ सिक्षा पत्री ने आदेश पत्री तरिके स्वामी नार्यान संप्रदाइना बधाज फिरकाओ आदर पूर्वक स्वीकारी मा थे चड़ावे छे संसार रूपी कादव ने दूर करी निर्मल बनावनार अने अविध्या रूपी गाड अंटकार दूर करनार शिक्षा पत्री ने भगवाननु बीजु स्वरूप गणी हरी भक्तो आदर आपे छे एक माता जेम संतान ने केम वर्तवूं ते शिक्षवे ते जरी ते आज शिक्षा पत्री समाज घडतर करतू शलोक शास्त्र गणाई छे एम कहवाई उचे के शास्त्र समझी विचारी ने आचरण मों मुकाई तो ते लोक हितार्थ सिद्ध थाई छे अन्य था ते प्रश्नार्थ वमलो उभा करे छे आपनो उद्धेश आ सिक्षा पत्री ना वस्सो बार शलोको ना हार्द ने उन्डान थी समझवानों छे भगवान स्वामिदार्यान द्वारा कुलग्यार शलोको मां सिक्षा पत्री शू ने शा माटे नी विगतो अप्मा मां आवी छे धर्म सदाचार नो मार्क जीवन मां पकड़ी राखवा मांटे सात शलोको मां सार तत्व रजू थायुँछे रोजबोरोजना जीवन मां भगवाननी नजीक रहवा मांटेना नित्य आहनिक कर्मों सिक्षा पत्री मां तेर शलोको नी बदत्थी थेहवायाँचे जे आत्म निवेदी भक्त छे तेमने करवाना नित्य कर्म कुल सात शलोको थी वर्णवायाचे सर्व शास्त्रो अहिंसाने मोटो धर्म गणावे छे त्यारे आपनों अहिंसा धर्मक्येम आचर्वो तेना सात शलोक सुत्रो अहीं मोझूच छे नईतिक ता ने सदाचार माटे कया परकारना कर्म, वानी, विवेखनी जरूर छे तेनों निर्देश 14 शलोको मा थायो छे मानस सामाजिक प्रानी छे तेमने व्यवसाई करीने जीवन निर्वाहक करवानों छे तो सामाजिक ने व्यावसाईक निती के विराखवी ते शिक्षा पत्री मां 70 श्लोकों मां समझावेलू छे जीव तरीके आपने व्यहवारू बन्मू पड़े छे तो रोजिन्दा जीवन मां एक मानव जीवनों व्यहवार के वो हो जोई ये ते बार श्लोक कणिकाथी चिंदवामा आवेव छे वरू बार एवो बोलाई छे कि जे वो संग एवो रंग भगवान स्वामिदारें कोनो संग न करवो ते बे श्लोक मां टांकी ने समझावे छे अचानक आपत्ती आवे त्यारे मानस चलिक थाई जाई छे तो आपत काड मां शू करवों ते त्राण स्लोकों ने बज़त्ती अने आहार शुद्धी मांटे ने आचान संहिता नव श्लोकों द्वारा सूस पश्ट करवामा आवी छे आव उप्रान स्वच्चता, दान, देव, गुरू साथे व्यवहार, ब्रह्मचर्य, सैयम अने मर्यादा, वरक्त, प्रायस्चित अने अभ्यास, स्वधर्ममा निष्ठा अने सर्व प्रत्य आदर ने विविद्शलोकों मां आचरन मुलक पगलाओ द्वारा समझावामां अवेल छे, स्विक्षापत्री श्त्रियों और विधवास्त्रियों माटे 21 आघना वचनों कुल 16 शलोको द्वारा उच्चा रेजे, स्त्रियों ने जीवन वहवार माटे मार्दर्शन कर्या पचिनो वदुमा वदु भार त्यागियों ना वर्तन वहवार पर सिक्षा पत्री मुखे छे निर्दिष्ट भस्टोंने बार्ष लोकों माथी सत्याविश स्लोको अने कुल भस्टोंने 21 आग्णा वचनों माथी 40 वचनों तो त्यागियों माटे सिक्षा पत्री मुखे छे जारे 27 श्लोकों मां ती 12 श्लोकों मां स्त्रियों थी केटली औने केवी दूरी त्यागीयोय राखवी तेनो स्पष्ट निर्देश करवामा आवे हो छे सिक्षा प्रत्रीमां स्त्रियों माटेनी काड़जीमां शूं औने कोने कहवाई हुछे ते आपणे पछी ना एक संद्र मजाना विडियो मां जाने शूं वरत प्रायस्चितन अभ्यासंगे तथा स्वधर्ममां निष्ठा चत्ना सर्व प्रत्य आदर नुचारित्र घडवा पर भार मुक्वामां आवे हो छे आ सर्व प्रिय सिक्षा पत्रीमां सिक्षा पत्रीना स्लोक नंबर सात ना गुजराती दोरानुवाल जे जगदिश त्रिवेदी द्वारा थैल छे ते जानीने वांचिये तो आपणे ख्या लागे क्या सिक्षा पत्री खरेकशू छे मन एकाग्रे धार्वू हितकारी छे खास सर्जन सिक्षा पत्रीनुँ आ कारण छे दास सिक्षा पत्रीनु सर्जन आपना मन ने एकाग्र करी और हितकारी मार्गे वालवा माटे थैवू छे तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा चड़ सिक्षा पत्रीनुSch